तो नमस्कार दोस्तों, जिन्होंने अभी चंडीगढ़ की बहुत भयंकर सर्दी में सीपीटी दिया है उन सभी विद्यार्थियों के लिए एक सबसे बड़ी खुशखबरी कि again Punjab and Haryana high court at Chandigarh ने नई वैकेंसीज निकाली हैं। 35 वैकेंसीज हैं सीनियर स्केल स्टेनोग्राफर के लिए। तो आइए इस बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, समझ लेते हैं। और आप सभी का सीपीटी कैसा हुआ मुझे कमेंट में करके बताइएगा, क्योंकि अगेन यहाँ भी एक सीपीटी है जिसमें सिर्फ आपको 4 मार्क्स लाने हैं। तो कैटेगरी वाइज अगर हम इसका देखें ब्यूरिफिकेशन, तो वो ऐसा है कि जनरल की 28 है, ST SC और BC की तीनों की मिला के 4 वैकेंसीज है, एक्स सर्विसमैन 2 और डिसेबिलिटी वालों की 1 वैकेंसी यहाँ पर है। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हम देखेंगे कि इसमें क्राइटेरियाज क्या क्या है और मोड ऑफ सिलेक्शन जो एक्चुअल में हमारा फाइनल एम होता है वो हम देखेंगे। इससे पहले बता दूं आपको, candidate can apply online since 20/12/2021 और लास्ट डेट ऑफ अप्लाई 15/1/2022 12 बजे तक। तो आप फॉर्म फिल कर दीजिएगा ध्यान से अच्छे से। वैकेंसीज कम है ऐसा मत सोचिएगा, लेकिन बहुत अच्छी है। आगे बताता हूं मैं आपको कि कौन कौन से प्रोसेस इसके अंदर होंगे। तो चलिए बात करते हैं मोड ऑफ सिलेक्शन की। Candidate shall be required to take down dictation at the speed of 100 words per minute in English shorthand, यानी 100 की स्पीड होगी, जैसे आपको टाइप करना है लगभग 20 की स्पीड के आसपास। खैर वो एक अलग इशू है, वो हम आगे बात करेंगे इस बारे में खुल के। No candidate shall be considered to have qualified the test if she or he commits more than 4% mistakes, यानी अगर 4% से ज़्यादा आपकी गलतियां हैं then आपको क्वालिफाई नहीं माना जाएगा। Spreadsheet test shall be only qualifying nature of 10 marks and 10 minutes duration, यानी 10 मिनट का 10 मार्क्स का होगा जो सिर्फ क्वालिफाई है। To qualified spreadsheet test a candidate shall have to score 40%, that is 4 marks। ठीक है, 4 या 4 से ज़्यादा नंबर लाने पर आप इस टेस्ट में क्वालिफाई माने जाएंगे। Select list of the qualified candidates will be prepared strictly on the basis of merit in the word processing transcription test, यानी जो आपका स्टेनो का टेस्ट लगेगा वो ही अंतोगत्वा इवेंचुअली सबसे ज़्यादा फाइनल माना जाएगा और उसी बेसिस पर आपका सिलेक्शन लिया जाएगा। और भी इस वैकेंसी के बारे में जानना चाहते हैं तो आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि अब इसमें बारे में वीडियोस और डिक्टेशंस रेगुलर अपलोड होती रहेंगी। मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में Steno RJ किसी प्लेटफॉर्म पे।